प्रिय भाई और विहनों आज का सुबसनेश के लिए अब सभी को हम स्वागत करते हैं मैं तेरी सूती करूँ है मेरे परमेश्वर तेरे ही नाम के सूती हो सदा मैं तेरी रहूँ तेरी ही नाम के सूती हो सदा मैं तेरी रहूँ जिकासंदेश प्रफुक एदास वरगिस की सिजाजस्तान से वाटा जाएगा प्रारतने के साथ सुनिए परमेश्वर के बगूले नाम की महिमा करता हूँ एक बार और सबसंदेश कारिकर में हम सबको स्वाइद करते हैं आईए आज के बजार के लिए हम निगालेंगे कुलियोस्वर की पत्री पहले अद्याए उसकी तीन से आठवी आएट तक हम देखेंगे समय के कमे के कार में पहला आएदे पर पढ़ना चाहता हूँ उसका तीसरी आएद हम तुमारे लिए नित्य प्रार्टना करके अपने प्रविश्वर मसी के पिदा अर्ताद परमेश्र का दन्यवाद करते हैं प्रव की नाम की महिमा हूँ हाँ कुलोसिंगी पत्री के दूसरा दिन के रूप में दूसरा जो विश्वर है उसके उपर बिचार करना चाहता है कुलोसिंगी पत्री के बारे में पिछले सब्तामने कुछ बात जिरूर सुना है आईए एक दन्यवाद की प्रारतना की रूप में इस अध्याय को हम देखते हैं कुलोसिंगी पत्री में प्रवलोस इस आएदों में तिन से आठ आएद के अंदर चार बात बैदाना चाहते हैं प्रवलोस था हमें याद दिलाते हैं पहला बात है कुलोसियों की पत्री एक विश्वासियों के लिए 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 कुलोसियों के लिए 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 खिलिष्या का मेन उद्देश यही है कि एक दूसरा उंके लिए प्रार्टना करना प्रार्टना इसलिए करता है कि यदि किसी का जीवन में कुछ कमी हो या कुछ कमजोर हो या कुछ परिशान हो दूसरा उनकी मदद में आए उनके लिए प्रार्तना करके परिमेश्वर में इनको बेलबंद करें यही है केलिसिया का मुक्य उद्देश केलिसिया एक दन कमाने वाला कोई भी बिसनस संडर नहीं है लेकिन मनिश्वर का आदमी उन्नेदी के लिए परिमेश्वर के साथ करने वाला एक संगदी है वह यह कलिसिया एक हम पावलोस बताते हैं कि हम तुमारे लिए नित्य प्रार्तना करते हैं हम विश्वासियों के लिए ये करते हैं कि हम दूसरों के लिए नित्य प्रारत ना करते हैं इसका कारण क्या है उसकी दूसरी बात हम देखते हैं कि इसकी पांची वे आदि के अंदर हम देखते हैं उस आशा की हुई वस्तू के कहरण जो तुम्हारे लिए सुर्ग में रिकी हुई है जिसका वर्नल्ड तुम उस सुसमाजार के सत्य वजन में सुन चुके हो दूसरी बात हम देखते हैं कि सुसमाजार के सत्य वजन एक केलिसिया के विश्वास होंगा जीवन में सत्य वजन सुनने वाला या सुनने वाला बहुत कम है कहील अनियग लोगों को सुसमाजार के सत्य वजन सुनने का इच्छा भी नहीं है अनियग जगावा में ऐसा सुनाता भी नहीं है सुसमाजार के नाम और बहुत कुछ चड़ रहा है बहुत कुछ सुनाते हैं ये इसे लोग संदुष्ट हो जाता है लेकि सुसमाजार का सत्य बजन यहां की जो किलिसिया है सुने है हमारा जीवन में भी सुसमाजार के सत्य बजन सुनना बहुत जरूरी है सब्समाजार नहीं सब्समाजार के संबंद में लिकी हुई सत्य बचन को सुनकर आगे बढ़ना एक हिलिस्या के विश्वास हरे के विश्वास होंगी जीवन में ये जिरूरी है इसके लिए परमेशल आपको स्वाइदा करें तीसरी बात इस आएदों के अंदर हम देखते हैं कि उसकी चट्वी आएद में हम बढ़ता है जो तुम्हारे पास पहुंचा है और जैसा जगत में भी फल आता और बिढ़ता जाता है इसमें हम देखते हैं कि जगत में फल आना जगत में रगतते हुए ही फल आना ये कलिसिया का विश्यासियों के लिए फरमेशर का इचा है सर्ग में फरमेशर का इचा है सर्ग में फरमेशर के लिए बात लोग बताते हैं लेकिन जगत में ही रहते के समय पर फरमेशर हम से चाहते है हर एक विश्यासियों के लिए ये जिरूरी है हम जगत में रहते समय पर फल लाना फल लाना मतलब है हम सब्वियों में से कुछ ना कुछ अच्छा फल निकालना हमें बहुत जरूरी है एक विश्यासियों का जीवन सुबह से शाम दक समाज के लोगों के साथ है या अपनी परिवार के पड़ोसी लोगों के साथ है अपनी परिवार के अन्य सद्दिसियों के साथ है गगाम इदी हम से फल नहीं लाया हम से कोई फल निगला नहीं है तो जैसा मसी पेड़ को देके कहा कि इसमें फल नहीं है उसको काट दिया जाए और सिप्रार हमारा जीवन में भी फल नहीं लाया तो हमारा जीवन वर्थ हो जाता है वले कितना भी बड़ा हो कितना भी उन्चे पढ़ी हो लेकिन फल नहीं लाया तो इसका फल क्या फाईदा है अनियाग जगाव में अनियाग बड़े-बड़े लोगों को जीवन देको लोगों का जीवन देखो बड़ा उबिस में जाओ बड़ा उबिस तरह अच्छा पड़ालिका है लेकिन किसी का कोई काम नहीं है अन्यवा लोग ऐसी है अच्छा नाम है, पद है सब कुछ है लेकिन किसी को कोई काम का नहीं है किसी का कोई मदद नहीं करता किसी का कोई फाइदा नहीं नहीं है तो लोग इनको देखे क्या बोलेगा अरे फल नहीं है उनके जीवन में कोई दम नहीं है लेकिन एक पिशासियों का जीवन में ऐसा फल निकालना बहुत है जिरूरी है चौती बाद इसमें से हम देखते हैं कि उसकी साथवी आईदी के अंदर पहलोस बिलाते है उसे की सिश्चा तुमने हमारे प्रिया सहंगर में इपफरास से पाई जो हमारे लिए मसीर का विश्वास योग्य सेवग है यहां हम एक प्रिया का बाद पहलोस इपफरास के समद में कहते हैं यही है कि मसीर का विश्वास योग्य सेवग एक विश्वास योग्य के लिए एक किलिस्या का सदिस्य के रूब में हम सभी के लिए प्रवेश मसीर का शरीर का अंग किरू में ये जो किलिसिया है उस किलिसिया में जो सदसे रहकर एदियम आगे बढ़ना चाहता है तो हमारे लिए ये जिरूरिये कि मसीर के लिए विश्वास योग्य सेवग बिनकर आगे बढ़ना येका सेवग का खाम ये होता है कि गुरु जो कहते है वो मांग दे है वैसागी चलता है प्यारे मित्रों ये चार बात आज हमने इस आजों में देखा है एक दूसरों के लिए नित्ये प्रार्ट न करना स्वस्वाजार के सत्य बजन को दोसरों के सामने अमारा जिवन में और दोसरों के सामने अमल करने के लिए कोशिश करना तीसरा जगत में जहां हम रहते हैं वहां फल लाना चौती बात है विश्यासियों के एक सेवग बन कर आगे बढ़ना एक विश्वासियों के लिए ये सब बात है विश्वासियों के लिए जिरूरी है अमरा जिवन में जिरूरी है उसके लिए परमेश समय साधा करें मल्द करें इस वजन के दुआरा प्रव मियाश्च दें प्रव की नाम की महिमा हो